हेलो नमस्कार, जय हिंद। sc st कोटे के अंतर्गत सब कैटेगराइजेशन के लिए अनुमति दे दी है सुप्रीम कोर्ट ने। तो ये क्या चीज़ है, ये मैटर क्या है, इसके बारे में सभी प्रावधानों को डिटेल्स में आपको समझाएंगे। तो डिटेल्स में हम लोग देखेंगे इस विडियो में। इससे पहले विडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर ले, जिससे इस प्रकार के इन्फॉर्मेटिव विडियो आपको समय समय से मिल पाए। देखिए न्यूज क्या है, न्यूज ये है कि supreme court allow sub categorisation in scheduled caste reservations. Supreme court ने शेड्यूल कास्ट रिजर्वेशन में सब कैटेगरी के लिए अनुमति दे दी है। तो इसके बारे में हम लोग देखते हैं। हम आपको बता दें कि छः और एक से ये अनुमति दी गई है, यानी कि छः लोग एक साइड में, एक लोग एक साइड में, सात जजों की बेंच ने अनुमति दी है सब कैटेगराइजेशन की, जिसमें से justice G D Y Chandrachud, justice B R Gavai, justice Vikram Nath, justice B M Trivedi, justice Manoj Mishra, justice Pankaj Mithal और जस्टिस एस शर्मा है। ये सात जज हैं, सात जजों की बेंच ने इस फैसले को दिया है, जिसमें से जस्टिस बी एम त्रिवेदी का अलग मत था, बाकी सभी का एक अलग मत था। इसके बारे में बी एम त्रिवेदी का क्या मत था अभी बात करेंगे इसके बारे में। इससे पहले हम आपको बता दें कि टोटल 59.5% आरक्षण दिया गया है टोटल, जिसमें से ओबीसी के लिए 27% आरक्षण, 22.5% आरक्षण एससी, sc st के लिए, जिसमें से एससी के लिए 15% है और एसटी के लिए 7.5% है, यानी कि टोटल 22% होता है। जहां ईडब्ल्यूएस के लिए 10% है, जहां ईडब्ल्यूएस के लिए 10% आरक्षण है और अनरिजर्व चालीस पर दशमलव पाँच परसेंट अनरिजर्व है, यानी कि जनरल के लिए या अनरिजर्व के लिए इतना परसेंट है। लेकिन इंदिरा साहनी बनाम भारत संघ राज्य में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि किसी भी बिंदु पर आरक्षण 50% से अधिक नहीं होना चाहिए। लेकिन ध्यान देंगे, इसी केस में सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा था विशेष परिस्थितियों में 50% से अधिक हुआ है। लेकिन अब बात करते हैं कि आरक्षण की आवश्यकता क्यों पड़ती है, क्या जरूरत है आरक्षण की। हम आपको बता दें कि आरक्षण की आवश्यकता समाज की मुख्य धारा से जो पिछड़े हुए लोग हैं उनको समाज की मुख्य धारा में लाने के लिए आरक्षण की जरूरत होती है, ताकि इनको समाज की मुख्य धारा में लाया जा सके। जैसे फॉर एग्जाम्पल के लिए ये फोटो स-, समाज की मुख्य धारा को बहुत कायदे से आपको दिखाती है, डिस्प्ले करती है। जैसे देखिए ये महाशय हैं जो लंबे हो गए हैं, हो सकता है तीनों दोस्त हों लेकिन ये नाटे रह गए हों, ये थोड़ा सा ठीक ठाक बड़े हों और ये ज़्यादा लंबे हो गए, लंबू महाराज हो गए हैं। तो ये लंबू महाराज क्या है, यहाँ तक देखिए दीवार है, ये यहाँ तक दीवार है, उधर क्रिकेट मैच चल रहा है और इस दीवार के ज़्यादा ऊंचा तक लंबे महाराज हैं। लंबे महाराज इतने ऊंचे हैं कि चाहे तो शर्ट खोल के अपनी बॉडी भी दिखा सकते हैं, टी शर्ट खोल के। लंबे महाराज इतने ऊंचे हैं। ये महाराज क्या है, ये ज़्यादा ऊंचे नहीं है लेकिन कम ऊंचे भी नहीं है, ठीक ठाक हैं। और ये महाराज क्या है, नाटे हो गए हैं तो इनको दिखाई ही नहीं दे रहा उधर का मैच। और सभी को एक एक बॉक्स दिया गया है। ये समाज है, तीन लोगों का समाज है, जिसमें से समाज में असमानता है। असमानता क्यों है? क्योंकि ये, ये तो ठीक है, ये देख पा रहे हैं, ये इतना ज़्यादा देख पा रहे हैं कि चाहे तो अपनी बॉडी भी दिखा लें और इनको दिखाई ही नहीं दे रहा है मैच। तो इस समाज में असमानता है। इस असमानता को स-, समानता में बदलने के लिए क्या करेंगे, इनका बॉक्स उठाकर और इस छोटे महाराज को, नाटे महाराज को दे देंगे। इनके पास दो बॉक्स हो गया।
दो बॉक्स हो गया इनके पास इनके पास एक भी बॉक्स नहीं हो गया। अब क्या हो गया, ये तो पहले से देख पा रहे थे ठीक ठाक, ये नहीं देख पा रहे थे, बॉक्स लग गए तो ये देखने लग गए, और ये जो बॉडी दिखा रहे थे बॉडी नहीं दिखा पाएंगे, लेकिन मैच ठीक ठाक से देख लेंगे। तो ये क्या हो गई, समाज में समानता आ गई। तो इक्वलिटी को दर्शाने के लिए एक अच्छी फोटो है, आप यहाँ से इक्वलिटी को समझ पाएंगे। तो आरक्षण का भी उद्देश्य यही होता है, समाज में समानता को लाना, इक्वलिटी लाना समाज में, अर्थात समाज की मुख्य धारा से जो पिछड़े हुए लोग हैं उनको समाज की मुख्य धारा में लाना, यही आरक्षण का उद्देश्य है। इससे पहले केस के बारे में समझें, आपको अनुच्छेदों के बारे में दो तीन अनुच्छेदों के बारे में बता दें। अनुच्छेद एक तीन सौ इकतालीस आएगा, एक आएगा अनुच्छेद तीन सौ इकतालीस। तीन सौ इकतालीस कहता है कि राष्ट्रपति को यह अधिकार होगा कि किसी भी जाति या किसी भी समुदाय को एससी कैटेगरी में कैटेगराइज करे। यह ये अधिकार किसको होगा, राष्ट्रपति को होगा, और अधिसूचना द्वारा इसे बताएगा। उसके बाद अनुच्छेद 342 भी ऐसे यही कहता है। अनुच्छेद 341 जो बातें कहता है वही बात अनुच्छेद 342 भी कहता है। अनुच्छेद 341 एससी के लिए कहता है, अर्थात अनुसूचित जाति के लिए कहता है, शेड्यूल कास्ट के लिए कहता है। लेकिन 342 अनुच्छेद 342 किसके लिए कहता है, अनुसूचित जनजाति के लिए कहता है, अर्थात एसटी के लिए कहता है, शेड्यूल ट्राइब्स के लिए कहता है। तो 341 और 342 दोनों लगभग सेम है। दोनों पावर किसको देते हैं, राष्ट्रपति को देते हैं। राष्ट्रपति राष्ट्रपति ही कैटेगराइज करेंगे किसी भी समुदाय, किसी भी जाति को अधिसूचना जारी करके, ये पावर राष्ट्रपति को है। लेकिन 341 एससी के लिए है और 342 एसटी के लिए है। एक अनुच्छेद देखेंगे 142, अनुच्छेद 142 कहता है कि उच्चतम न्यायालय के आदेशों और डिग्रियों का प्रवर्तन था खोज आदि से संबंधित आदेशों का प्रवर्तन। अनुच्छेद 142 ऐसा कहता है कि सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जब किसी प्रकार के फैसला सुनाए जाते हैं तो उसका प्रवर्तन पूरे भारत पर होगा और पूरे भारत को उसको मानना आवश्यक होगा। वो एक कानून की तरह माना जाएगा। वो <clears throat> सुप्रीम कोर्ट का कोई भी फैसला इस प्रकार माना जाएगा जैसे मानो कि वह संसद में कानून बना हो, इस प्रकार माना जाएगा। और वो तब तक माना जाएगा जब तक राष्ट्रपति नया कानून नहीं बना देते हैं। हम आपको बता दें कि राष्ट्रपति नया कानून बनाने का मतलब या तो अध्यादेश के हिसाब से या तो फिर संसद में पास का कानून पास करा के और राष्ट्रपति सिग्नेचर कर दे तो नया कानून बनता है। संवैधानिक पीठ क्या होती है, आगे हम देखते हैं कि संवैधानिक पीठ की पीठ क्या होती है। हमने आपको बताया कि सात जजों की बेंच ने फैसला दिया है, जो संवैधानिक पीठ है। देखिए, अगर कोई भी प्रावधान संवैधानिक मुद्दों से संबंधित होता है, अर्थात संवैधानिक चीजों को टच करता है कोई भी प्रावधान, यानी कि संवैधानिक चीजों या संवैधानिक मुद्दों का मतलब कि संविधान में वर्णित किसी भी प्रावधान को अगर टच करता है कोई भी प्रावधान, तो उसको उसका फैसला सुनाने के लिए संवैधानिक पीठ चाहिए, कम से कम पांच जज चाहिए। और पांच पांच जजों की पीठ को संवैधानिक पीठ कहते हैं, और पांच जजों के ऊपर जितनी भी पीठ होती है संवैधानिक पीठ वो भी कहलाती है।
हम आपको बता दें कि जजों की संख्या हमेशा विषम में होती है ताकि फैसले को देते समय बराबर बराबर कभी भी ना हो। जैसे छह होंगे तो तीन एक साइड, तीन एक साइड बराबर हो जाएंगे, लेकिन सात होंगे तो ऐसी परिस्थिति कभी नहीं होगी। तो इसलिए जजों की संख्या हमेशा विषम में होती है। और अगर पांच जज फैसला सुनाते हैं तो संवैधानिक पीठ कहते हैं, पांच से कम जज फैसला सुनाते हैं अर्थात तीन जज या एक जज फैसला सुनाएंगे तो संवैधानिक पीठ उसे नहीं कहेंगे। कोटा के अंदर कोटा को सुप्रीम कोर्ट की मंजूरी मिल चुकी है, यानी कि एसटी के अंदर सब कैटेगराइजेशन को सुप्रीम कोर्ट के अंदर मंजूरी मिल चुकी है। 2004 के फैसले को पलट दिया है सुप्रीम कोर्ट ने और sc st के लिए बना सकते हैं सब कैटेगराइजेशन, इसके लिए प्रावधान किया है सुप्रीम कोर्ट ने। अनुच्छेद एक सौ सैंतीस, वन थर्टी सेवन, अनुच्छेद एक सौ सैंतीस है और अनुच्छेद एक सौ सैंतीस ऐसा कहता है कि सुप्रीम कोर्ट को यह अधिकार है कि वो अपने द्वारा दिए गए किसी भी फैसले को उसकी समीक्षा कर सकता है। और समीक्षा करने का मतलब यही होता है कि अगर उसमें कोई त्रुटि पाई जाती है तो संशोधन किया जा सकता है। यानी कि इनडायरेक्ट रूप से अनुच्छेद भारतीय संविधान का अनुच्छेद एक सौ सैंतीस कहता है कि सुप्रीम कोर्ट को पावर है कि वो अपने पूर्व में दिए गए फैसले को समीक्षा कर देगा और चाहे तो उसके बदल भी सकता है। ये सुप्रीम कोर्ट का पावर अनुच्छेद एक सौ सैंतीस देता है। वी चिन्नैया बनाम आंध्र प्रदेश राज्य, एक केस आया था वी चिन्नैया बनाम आंध्र प्रदेश राज्य जो 2004 में आया था। पांच जजों की बेंच ने इसे फैसला दिया था। हम आपको बता, हमने अभी बताया कि क्योंकि संवैधानिक प्रावधानों को टच करता है, संवैधानिक प्रावधानों से संबंधित है, इसलिए संवैधानिक पीठ चाहिए और संवैधानिक पीठ में कम से कम पांच जज तो होने चाहिए। तो पांच जजों की बेंच ने इस, इस फैसले को सुनाया था। इसमें क्या था? इसमें यह था कि आंध्र प्रदेश राज्य ने एससी कैटेगरी के अंदर, आंध्र प्रदेश राज्य ने अपने एससी कैटेगरी के अंदर सब कैटेगराइज किया था और इसी सब कैटेगराइज को लेकर सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया गया था, जिसमें से चिन्नैया बनाम आंध्र प्रदेश राज्य का मैटर आया था 2004 में। इसी मैटर में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अनुसूचित जाति श्रेणी के भीतर उपवर्गीकरण की अनुमति नहीं है, ये तर्क संगत नहीं है और अनुसूचित जाति के भीतर उपवर्गीकरण नहीं होना चाहिए। इसी मैटर में 2004 में सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाया था, जिसे अभी फिलहाल में सुप्रीम कोर्ट ने इसी फैसले को बदल दिया है और कहा है कि एससी के अंदर बिल्कुल उपवर्गीकरण होगा और उपवर्गीकरण संभव है। इसमें सुप्रीम कोर्ट की सात न्यायाधीशों की जिन जज बैठी है, सात न्यायाधीशों की खंडपीठ, सात न्यायाधीशों की पीठ ने इस फैसले को सुनाया है। जो छह एक से फैसला दिया गया है, छह एक साइड और एक एक साइड, एक कौन है जो अलग साइड है, वीएम त्रिवेदी, जस्टिस वीएम त्रिवेदी। इनके बारे में अभी बात करेंगे, वो क्या कहना चाहती हैं। <clears throat> राज्य एससी और एसटी आरक्षणों का उपवर्गीकरण का अधिकार मिल गया है राज्य को, कि राज्य को यह पावर होगा कि अपने अनुसार sc st में उपवर्गीकरण कर सकता है। कोर्ट ने 2014 का फैसला को पलट, 2004 के फैसला को पलट दिया है कोर्ट ने। ईवी चिन्नैया फैसले में पांच जजों की पीठ ने फैसला जो सुनाया था उसी फैसले को अब सुप्रीम कोर्ट ने पलट दिया है। पंजाब के मामले में चल रही थी सुनवाई। देखिए, मुख्य मामला जो था पंजाब का था।
पंजाब में एससी जो समुदाय था, एससी समुदाय के लिए आरक्षित सीटों में 50 फीसदी वाल्मीकि और मजहबी सिखों के लिए आरक्षित कर गया, कर दिया था। यानी कि अगर 15 परसेंट एस को आरक्षण मिलता है, अगर 15 परसेंट एस को आरक्षण मिलता है तो 15 में से 7.5 परसेंट केवल किसके लिए किया था? वाल्मीकि और मजहबी सिखों के लिए कर दिया था कि सात दशमलव पाँच परसेंट केवल वाल्मीकि और मजहबी सिख इसमें आरक्षण लेंगे और बाकी जो सात दशमलव पाँच बचता है उस सात दशमलव पाँच में बाकी सभी आ जाएंगे, एससी में जितने होंगे इन दोनों को छोड़कर वो सभी आ जाएंगे। तो इस प्रकार का आरक्षण पंजाब सरकार के द्वारा किया गया था। इस प्रकार का आरक्षण पंजाब सरकार के द्वारा जब, जब किया गया था तो इस फैसले को चैलेंज किया गया था वहां की हाईकोर्ट में। पंजाब हाईकोर्ट में इसको चैलेंज किया गया था, पंजाब हरियाणा के हाईकोर्ट में, क्योंकि संयुक्त रूप से हाईकोर्ट है वहां का, पंजाब हरियाणा का। तो पंजाब हरियाणा के हाईकोर्ट में इसे चैलेंज किया गया था, हाईकोर्ट ने इसे खारिज कर दिया, हाईकोर्ट ने इसे खारिज कर दिया। और जब हाईकोर्ट ने इसे खारिज कर दिया तो पंजाब की सरकार पहुंच गई सुप्रीम कोर्ट। हाईकोर्ट के विरोध में हाई सुप्रीम कोर्ट पहुंच गई और सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाई। सुप्रीम कोर्ट जब पहुंच गई इस फैसले के विरोध में, तो सुप्रीम कोर्ट ने इसी चैलेंज के तहत पिछला जो वीएम पिछला जो वी चिन्नैया का मामला था उस मामले को कैंसिल किया गया। 2004 को जो मामला था जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने खुद ही कहा था कि सब कैटेगराइजेशन नहीं किया जा सकता इसी में, उसी को कैंसिल किया उसने और कहा कि नहीं, सब कैटेगराइजेशन किया जा सकता है और पंजाब जो कर रहा है उसमें कोई बुरा नहीं है, पंजाब जो कर रहा है उसमें कोई बुरा नहीं है और सब कैटेगराइजेशन करना संभव है, सब कैटेगराइजेशन किया जा सकता है। तो अभी फिलहाल मैटर यही आया है कि सब कैटेगराइजेशन किया जा सकता है। इसकी मुख्य बातें क्या है, देखिए, संवैधानिक पीठ ने sc st में क्रीमी लेयर की पहचान करने के लिए नीति बना दी है, यानी कि सब कैटेगराइज कर दी है। और क्रीमी लेयर के बारे में बात करते हैं कि इसमें क्रीमी लेयर लागू हुआ कि नहीं हुआ, अभी बात करते हैं इसके बारे में। उपवर्गीकरण वाली जातियों को 100% आरक्षण नहीं दिया जाता है। देखिए, जैसे हमने अभी बताया कि पंजाब ने क्या किया कि एससी को अगर 15% मिल रहा है, एससी को 15% का आरक्षण मिल रहा है, तो उसमें से सात दशमलव पाँच परसेंट यानी कि आधा वाल्मीकि और मजहबी सिख समुदाय के लिए आरक्षित कर दिया और बाकी का जो बचा सात दशमलव पाँच परसेंट उसमें से अन्य सभी आएंगे, जितने भी एससी में आते होंगे अन्य सभी जातियां इसमें आएंगी आधे में। ये हमने बताया आपको। इसी प्रकार का, इस प्रकार का किया जा सकता है, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि किया जा सकता है, बिल्कुल सही है, और सब कैटेगराइजेशन किया जा सकता है। लेकिन उन्होंने कहा कि किसी को 100% आरक्षित नहीं किया जा सकता है। अगर पंजाब सरकार या कोई भी चाहे कि जो सात दशमलव पाँच परसेंट मजहबी सिख और वाल्मीकि को दिया जाता है वो कुल 15 का 15% भी इन्हीं को दिया जाए और बाकी जो आते हैं एससी में अदर उनको नहीं दिया जाए, तो ऐसा नहीं हो सकता है, ऐसा नहीं संभव है। यानी कि किसी को 100% नहीं दिया जा सकता है। और जब किसी को 100% नहीं दिया जा सकता है तो व्यवहार में यह भी निकल कर आएगा कि किसी को 0% भी नहीं दिया जा सकता है।
यानी कि 15 परसेंट में जितने भी एससी समुदाय में आएँगे, वो एससी समुदाय में जितनी भी जाति आएँगी उसमें से किसी एक जाति को पकड़ लें और कहें कि नहीं तुमको हम जीरो परसेंट देंगे आरक्षण, एससी में ही रहोगे लेकिन तुमको जीरो परसेंट देंगे और बाकी को नाइन्टी नाइन जो है कि चौदह पंद्रह परसेंट का पंद्रह परसेंट देखें, तो ऐसा भी नहीं हो सकता। किसी को जीरो परसेंट, जब किसी को सौ परसेंट नहीं दिया सकता, किसी को जीरो परसेंट भी नहीं दिया जा सकता है। वर्गीकरण तर्क साधना सिद्धांत पर आधारित होना चाहिए, यानी कि जब ऐसा किया जा रहा है, यानी कि पंजाब सरकार जब ऐसा कर रही है तो ऐसा करने के पीछे तर्क क्या है? क्या वाल्मीकि वाल्मीकि और मजहबी सिख पिछड़े हुए हैं, समाज की मुख्य धारा से पिछड़े हैं? ऐसा होना चाहिए तो कुछ तर्क संगत होना चाहिए। ऐसा नहीं कि जिसको मर्जी उठाकर उसको ज़्यादा आरक्षण कर दिए, जिसकी मर्जी को उठाकर कम आरक्षण कर दिए सब सब कैटेगराइज में, तो ऐसा नहीं कर सकते हैं। उसके पीछे तर्क होना चाहिए, तर्कसंगत प्रभाव होना चाहिए उसका। कम प्रतिनिधित्व और ज़्यादा जरूरतमंद साबित करने वाले आंकड़ों को एकत्र करने की ज़रूरत है और जिस हिसाब से आप जो है कि सब कैटेगराइज करेंगे उसके वो उसका आंकड़ा आपके पास होना चाहिए और आंकड़ा जरूरत पड़ने पर पेश करना पड़ेगा, क्योंकि इसे सुप्रीम कोर्ट ने न्यायिक समीक्षा के अधीन रख दिया है। न्यायिक समीक्षा का मतलब ये होता है कि सुप्रीम कोर्ट जब चाहे इस पर न्यायिक समीक्षा कर सकती है कि ये ये प्रावधान ठीक है या नहीं ठीक है, तो न्यायिक समीक्षा के अधीन रख दिया इसको, इसलिए आंकड़ा पेश करना होगा। आरक्षण नीति के पुनर्वलोकन और उत्थान का कोई और तरीका खोजने पर भी जोर दिया गया है। सात जजों की जो पीठ में जस्टिस बेला त्रिवेदी जो थी, इन्होंने संवैधानिक प्रावधानों के खिलाफ इसे बताया था। जो जस्टिस बेला त्रिवेदी ने जो अलग प्रावधान जिनका अलग मत था, उन्होंने कहा कि sc st का उपवर्गीकरण संवैधानिक प्रक्रियाओं के खिलाफ है। उन्होंने कहा कि अनुच्छेद तीन सौ इकतालीस, तीन सौ इकतालीस क्या कहा था, अभी हमने पीछे बताया कि राष्ट्रपति को अधिकार देता है कि वो किसी जाति को या किसी समुदाय को एससी के अंदर कैटेगराइज करे। और अनुच्छेद 342 ये भी राष्ट्रपति को पावर देता है कि किसी जाति या किसी समुदाय को एसटी के अंदर कैटेगराइज करे। <clears throat> ये अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति पीछे देख चुके हैं। तो उन्होंने कहा कि अनुच्छेद 341 और 342 में जारी राष्ट्रपति की सूची में कोई भी बदलाव सिर्फ संसद कर सकती है और राज्यों को यह अधिकार नहीं है। राज्यों को यह अधिकार नहीं है, इसलिए राज्यों को सब कैटेगराइजेशन का अधिकार नहीं होना चाहिए। ये मत था जस्टिस बेला त्रिवेदी का। लेकिन बाकी जस्टिस का जो बाकी छह जज हैं उनका मत था कि भाई राष्ट्रपति की सूची में बदलाव तो कोई कर ही नहीं रहा है। राष्ट्रपति ने जब कह दिया कि इतनी जातियां और इतने समुदाय एससी में आएंगे तो उतने तो आ ही रहे हैं। राष्ट्रपति ने जब 342 का प्रयोग करके कह दिया कि इतनी जातियां और इतने समुदाय एसटी में आएंगे तो उसमें तो कोई बदलाव कर ही नहीं रहा है। उसके अंतर्गत उनते उसके अंदर जाकर के उसमें सब कैटेगराइज किया जा रहा है, यानी कि जो ज़्यादा पिछड़े हैं एससी में ही जो ज़्यादा पिछड़े हैं उनको ज़्यादा आरक्षण, जो कम पिछड़े हैं एससी में उनको कम आरक्षण, उसके अधीन किया जा रहा है। राष्ट्रपति की, राष्ट्रपति के अधिकारों पर तो कोई इंटरफेयर कर ही नहीं रहा है।
F A Q frequently asked question के बारे में हम आपको थोड़ा सा बता दें कि क्वेश्चन क्या हो सकते हैं कि क्या अब एससी कैटेगरी में क्रीमी लेयर लागू करना संभव होगा। देखिए, जैसे क्रीमी लेयर ओबीसी में लागू होता है, ओबीसी में आठ लाख रुपए से अधिक जिसकी वार्षिक आय होती है उसको आरक्षण का लाभ नहीं मिलता है, इसे फिल्ट्रेशन कहते हैं, क्रीमी लेयर का फिल्ट्रेशन। तो ओबीसी में लागू है क्रीमी लेयर का फिल्ट्रेशन, तो क्या एससी में भी लागू किया जा सकता है? देखिए, इसके संबंध में दो चीजें हैं। पहले ही कह दिया सुप्रीम कोर्ट ने कि जीरो परसेंट आरक्षण किसी, सौ परसेंट किसी को आरक्षण नहीं दिया जा सकता है, तो व्यवहार में यह भी निकल कर आएगा कि जीरो परसेंट भी नहीं दिया जा सकता किसी को आरक्षण। तब किसी को बाहर, किसी जाति को बाहर तो नहीं कह सकता, जीरो परसेंट आरक्षण तो नहीं दिया जा, नहीं दिया जा सकता है। इसलिए क्रीमी लेयर को लागू करना फिलहाल संभव तो नहीं होगा, लेकिन इसके पीछे एक और तर्क है। दूसरा तर्क यह भी है कि जब क्रीमी लेयर लागू किया जाता है तो किसी जाति को नहीं उठाया जाता है, किसी परिवार को उठाया जाता है। जाति को नहीं उठाकर परिवार को उठाया जाता है जिसकी वार्षिक आय एक लिमिट से ज्यादा होती है। तो इसलिए इस आधार पर क्रीमी लेयर को लागू किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यह है कि क्या आरक्षण सिर्फ सरकारी नौकरियों में ही लागू होगा या एडमिशन लेने में और संसद विधानसभा में भी इसका प्रभाव होगा? हमने अभी आपको बताया कि 142 अनुच्छेद संविधान का 142 कहता है कि जब सुप्रीम कोर्ट निर्णय देगा तो पूरे भारत पर लागू होगा, सुप्रीम कोर्ट का फैसला एक कानून की तरह लागू होगा। तो एक कानून की तरह लागू होगा और कानून जो होता है वो सरकारी नौकरियों में के लिए भी होता है, एडमिशन के लिए भी होता है और संसद विधानसभा के लिए भी होता है। हाँ, संसद विधानसभा के अंदर के प्रावधानों के लिए नहीं लागू होगा, अंदर के प्रावधानों के लिए नहीं, यानी उसके लिए अलग जो है कि विशेषाधिकार होता है अंदर के प्रावधानों के लिए, बाकी बाहर के प्रावधानों के लिए जैसे चुनाव लड़ने के लिए इत्यादि तो उसमें लागू होगा। देखिए, इसका राजनीतिक प्रभाव क्या होगा? राजनीतिक प्रभाव अनुसूचित जाति के एक वर्ग को अपनी ओर कर सकेगी राजनीतिक पार्टियां। कोई भी राजनीतिक पार्टी, मान लीजिए कोई पार्टी है, कोई राजनीतिक पार्टी है और उस पार्टी को एससी के जो लोग हैं अथवा एसटी के जो लोग हैं उनमें से एक जाति ऐसी जाति है जो उस पार्टी को ज़्यादा वोट देती, वोट देती है, तो उस पार्टी को उसी में से ज़्यादा आरक्षण दे देगा। और एक ऐसी जाति है जो उस पार्टी को वोट नहीं देती है तो उसको कम आरक्षण देगा। फॉर एग्जाम्पल के लिए अगर एससी को 15% आरक्षण दिया जाता है, 15%, तो मान लीजिए कि एससी में कौन कौन है, एससी में एक जाति ए है, एक जाति बी है और एक जाति अन्य है, अन्य जाति है। ए, ए जाति जो है ये वोट देती है, किसी पार्टी को वोट देती है ए जाति, और बी जाति वोट नहीं देती है, और इनको तो छोड़िए। तो अब क्या करेगा, अब क्या करेगा उस, उस, अगर उस पार्टी की सरकार उस राज्य में बनेगी तो वो क्या करेगा, ए पार्टी वोट, ए जाति वोट देती है तो ए जाति को कहेगा कि 15% में से तुम 10% आरक्षण अकेले ले लो।
और बी जाति को कहेगा अच्छा तुम वोट नहीं दे रहे थे हमको ना, तो पंद्रह परसेंट में से पंद्रह परसेंट में सिर्फ जीरो पॉइंट वन परसेंट तुम ले लो, जीरो पॉइंट वन परसेंट तुम ले लो आरक्षण, और अन्य बाकी जो जितना बचा चार दशमलव नौ परसेंट अन्य जो बचा अन्य के लिए हो जाएगा। तो इस प्रकार यानी कि जो जिस जो जाति वोट देगी सरकार उस पार्टी को, तो वो पार्टी उसको प्रेफरेंस दे सकती है। तो इसका प्रभाव ये भी पड़ेगा, यानी कि राजनीतिक पार्टियां अपनी ओर आकर्षित भी कर सकती है किसी को आरक्षण का लाभ बढ़ाकर अथवा किसी को घटाकर। दलितों की राजनीति करने वाले दलों को नुकसान हो सकता है, तो जो भी दलितों की राजनीति करने वाले हैं उनको नुकसान हो सकता है। तो पूरे दलित समाज का प्रतिनिधित्व करते हैं ना, और दलित समाज का प्रतिनिधित्व करते हैं यानी कि sc st का प्रतिनिधित्व पूरे करते हैं। और sc st में आरक्षण किसी को कम करना किसी को ज़्यादा करना, तो उससे उनको तो फायदा होगा नहीं, क्योंकि तो वो पूरे दलित समाज को करते हैं। उल्टे क्या होगा, उसमें एक मतभेद होगा एक प्रकार से, तो जब मतभेद होगा तो लोग जो है कि उनसे जो है कि नाराज हो जाएंगे उन। तो इसलिए जो भी पार्टियां दलित समाज का प्रतिनिधित्व करती हैं अथवा दलितों की राजनीति करती है, उनको थोड़ा सा नुकसान देखने को मिल सकता है। बाकी इस पर आपकी क्या राय है, आप भी कमेंट बॉक्स में अपनी राय देंगे। Video को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे इस प्रकार के इन्फॉर्मेटिव Video आपको समय समय से मिलती रहे। Dron GS research centre के साथ बने रहने के लिए आप सभी का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।